केंद्रीय मंत्री रविशंकर प्रसाद ने कांग्रेस पर हमला बोलते हुए कहा कि जिस तरह बिहार में लालू प्रसाद यादव कुर्ता फाड़ होली खेलते हैं, वैसे मध्य प्रदेश में कांग्रेस नेताओं के बीच कुर्ता फाड़ राजनीति चल रही है। कांग्रेस बताए जय कौन है और वीरू कौन है। केंद्रीय मंत्री रविशंकर प्रसाद ने दावा किया है कि मध्य प्रदेश में फिर भाजपा सरकार बनने जा रही है। रविशंकर प्रसाद ने कहा कि भाजपा सरकार ने मध्य प्रदेश में बहुत विकास किए हैं, यहाँ की सड़कें शानदार है, मध्य प्रदेश IT hub के तौर पर विकसित हो रहा है। वहीं कांग्रेस पर निशाना साधते हुए केंद्रीय मंत्री रविशंकर प्रसाद ने कहा कि कांग्रेस के नेताओं के बीच कुर्ता फाड़ राजनीति चल रही है। kamalnath और दिग्विजय पर तंज कसते हुए रविशंकर प्रसाद ने कहा कि आखिर दोनों में से जय कौन है और वीरू कौन है।
मित्रों, भारतीय जनता पार्टी मध्य प्रदेश में अपनी विकास यात्रा के कीर्तिमान के कारण जनता का पुनः विश्वास प्राप्त करेगी। जो बदलाव हुआ है वो दिखता है। मैं दौरे कर रहा हूं जहा-, जहाज से, हेलीकॉप्टर से, कार से, यहाँ की सड़कें, यहाँ के एयरपोर्ट, क्या ग्वालियर, क्या जबलपुर, क्या हाईवेज, ये सब में बदलाव दिखाई पड़ता है। तो जिसे कहते हैं सर्वांगीण विकास, इसीलिए गरीबी रेखा से बाहर निकले, इसीलिए बीमारू स्टेट से विकासशील प्रदेश बने। तो ये सब इसलिए हो पाया कि हमने ईमानदारी से काम किया और जनता का आशीर्वाद प्राप्त किया। मैं बिहार से आता हूं तो लालू प्रसाद जी होली में कुर्ता फाड़ होली खेलते थे, यहां की तो राजनीति में कुर्ता फाड़ आ गया है। और छोटे लोगों ने नहीं कहा है, बहुत बड़े लोगों ने कहा है। संभालने के लिए उनके प्रभारी ने जय वीरू की संज्ञा दे दी, ये नहीं बताया जय कौन है और वीरू कौन है।
चुनावी शोर में दब जाते हैं कई बार असल मुद्दे।
अनसुना किया जाता है जनता की आवाज।
स्वागत की बंधनवारों के पीछे का सच।
शिलान्यास के पत्थरों से पथराई आँखों की हकीकत।
हमारे साथ dakhal news पर।
आप देख रहे हैं dakhal news.